फरीदाबाद के सेक्टर 15 के सेंट्रल पार्क में आज विधायक नरेंद्र गुप्ता जी पहुंचे और तमाम स्थानीय लोग यहां पर मौजूद रहे, आरडब्ल्यूए के प्रतिनिधि मौजूद रहे और समस्याओं से रूबरू करवाया है। विधायक जी, तमाम ये पॉश एरिया के लोग हैं जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देते हैं। ये बहुत बार आप लगभग हर जगह यही बात दोहराते हैं, लेकिन समस्याओं से आज आपको रूबरू करवाया है। तो आज टैक्स देते हैं तो आ, क्या आश्वासन, एक सॉलिड आश्वासन आपकी तरफ से मिला है?
देखिए, ऐसा है, ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। Development is a continuous process. हमेशा डिज़ाइन चेंज होते हैं, रिक्वायरमेंट्स बढ़ती हैं। सेंट्रल पार्क है, सेक्टर पंद्रह ही नहीं, चौदह और सोलह के लोग भी यहाँ घूमने के लिए आते हैं। निश्चित रूप से ये ट्रैक जो है इसका रिपेयर मांग रहा था। थोड़ा समय लग गया कि हम लोग ये डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि इसमें हम टाइल्स लगवाएं या इसको आरसीसी या आरएमसी से बनवाएं। तो अल्टीमेटली यहाँ के जो वॉकर्स थे, रोज़ाना के घूमने वाले लोग थे, उन्होंने बाद में ये तय किया कि इसमें आरएमसी से इसका ट्रैक बनवाया जाए, रिपेयर किया जाए। उसका एस्टीमेट बन गया है, उसका टेंडर भी दे दिया और आज वो काम चालू करा दिया गया है। आज आने के बाद सभी लोगों से मिलने के बाद इनकी जो भी और डिमांड कोई होंगी इस पार्क में को रेनोवेशन कराने के लिए, सबको पूरा करेंगे। माननीय मनोहर लाल जी के नेतृत्व में एक नया हरियाणा जिसमें ट्रांसपेरेंसी से काम होते हैं, सबका साथ सबका विकास। देखिए, टैक्स देना हमारी दायित्व है और इसी टैक्स के बलबूते पे पूरे जो हमारे गरीब लोग हैं, पूरे हरियाणा के लोग हैं, उन सबके लिए विकास के काम करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसी तरह से हम लोग सेक्टर पंद्रह को भी विकास के कामों में पीछे नहीं छोड़ेंगे। सेक्टर पंद्रह के ईस्ट में और वेस्ट में दो रोड निकलते हैं, दोनों रोडों को सेंटर वर्ज के साथ सात सात मीटर की ट्रैक, उसके साथ साथ इसकी लाइन, उसके बाद टाइल्स, उसके बाद फुटपाथ, उसके बाद साइकिल ट्रैक बनाने का काम और ड्रेनेज बनाने का काम जल्दी हम शुरू कराने जा रहे हैं। एक तरफ नॉर्थ साइड में ऑलरेडी बन चुका है, साउथ साइड में भी उसको रिपेयर कराएंगे जो बारह पंद्रह का, उसको भी सीमेंटेड बनाने की प्लानिंग है, पर उसमें टाइम लगेगा। तो मैं विश्वास दिलाता हूँ आपके माध्यम से कि फरीदाबाद के हर क्षेत्र में विकास की बयार बहेगी और उससे पंद्रह सेक्टर भी अछूता नहीं रहेगा।
सर, डॉक्टर सुरेश अरोड़ा शहर के रिनाउंड डॉक्टर हैं और आज अपनी सेहत को लेकर चिंतित हैं। मोबाइल टावर की समस्या रखी है और जहां तक बहुत लोग ये जानते हैं और अगर धरातल पर आप देखेंगे नगर निगम में कई बार इस तरह की शिकायतें भी आती हैं कि जो टावर को लेकर आपने बोला कि कोर्ट के आदेश हैं, लेकिन कहीं ना कहीं सुविधा शुल्क कथित रूप से लेकर जो एनओसी है वो दे दी जाती है। तो क्या इसकी जांच भी कराई जाएगी? जो एनओसी दी गई है उसके लिए क्या आधार बनाया गया है?
देखिए, मोबाइल आज बहुत ही ज़रूरत, नेसेसिटी में ये ज़रूरत आ गई है और सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से एनओसी देने का प्रावधान है। जिस ज़मीन पे वो लगती है, जिसके जुरिस्डिक्शन में आती है, वो डिपार्टमेंट उसकी एनओसी देता है और उसके बाद में फाइनल एनओसी अप्रूवल जो है डीसी डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर जी देते हैं। हम लोगों के संज्ञान में बहुत सी बार शिकायतें आती हैं, जब कोई अगर रेजिडेंट या जिसके आसपास इफेक्टेड व्यक्ति हमें शिकायत करता है तो उसकी हम जांच कराते हैं। अगर डॉक्टर सुरेश जी ने जो मुझे बोला है उनको वाकई में कोई दिक्कत है तो उनका मैं फाइल निकलवा के ऑफिसर से बोल दूंगा, उसको चेक कर लेंगे और गलत तरीके से कोई अप्रूवल दिया होगा तो उसको हम कैंसिल कराएंगे।
जी। जी, डॉक्टर साहब आश्वासन दिया है, लग रहा है कि जिस तरह से कार्यशैली आपने देखी है कि समाधान होगा।
हाँ नहीं, मुझे पहले सबसे पहले धन्यवाद एमएलए जी का जिन्होंने आश्वासन दिया है। लेकिन मैं एक छोटी सी बात ये ऐड करना चाहता हूँ कि ये मोबाइल टावर हमारे समाज की ज़रूरत है, इसके बिना काम नहीं चलता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये है कि इनको प्लानिंग करें तो स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे होनी चाहिए ताकि वो कम से कम घर अफेक्टेड हों। तो जैसे कि अब अपना ये प्रधान जी नीरज चावला खड़े हैं, इनसे मेरी बातचीत होती रही काफ़ी बारी, तो इन्होंने कोर्ट में केस भी डाल रखा है।
जी। हम्म।
तो उसमें जैसे एक टावर 445 नंबर के आगे लगना था और एक सेंट्रल पार्क में लगा था, ये दोनों रुकवा दिए गए हैं लोगों के प्रोटेस्ट से। तो मैं इनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि हमारे घर के आगे लगा वो क्यों लग गया पूरा पूरा ऊपर।
बिल्कुल, सेहत तकनीक जरूरी नहीं है, सेहत ज्यादा जरूरी है। नीरज चावला जी आरडब्ल्यूए के प्रधान हैं। सर, जिस तरह से टावर लगा, अन्य समस्याएं भी यहाँ पर हैं, एसटीपी की आपने बात रखी, क्या लगता है आपको कि कहाँ देरी कहाँ हो रही है, अधिकारियों की कार्यशैली में कोई दिक्कत है?
देखिए, मैं आपको पूजा जी बताता हूँ, एक्चुअली देरी वाली बात यह है कि जैसे ट्रैक की बात करूँ मैं, इस ट्रैक को लेके काफ़ी दिन से था कि चेंज कराओ चेंज कराओ, लेकिन अब एमएलए साहब को भी रिक्वेस्ट की, पंकज रामपाल जी हमसे कई बार गए भी, तो इन फाइलों बनने में थोड़ा टाइम लगा।
जी। हम्म। हम्म।
आज वो अप्रूव हो गया है और लोगों से जो भी जो विधायक जी ने बोला कि ये काम पेंडिंग है तो उन्होंने लिस्ट भेजो, मैं वो काम भी करवाता हूँ।
हम्म। जी।
जहाँ तक टावर का सवाल है, टावर के लिए हमारे पास इंडस टावर कंपनी से लोग आए थे कि हमारे पास ये परमिशंस हैं।
हम्म। हम्म।
हमने उसकी परमिशन को चेक किया, उनके पास सारे उनके पास एन ओ सीज़ हैं। उसके बावजूद भी हम कोर्ट गए। कोर्ट में जाके हमारे को तीन तारीख की हमारी डेट है, उन्नीस को डेट मिली है।
हम्म।
सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो टावर लग रहे हैं ये सुप्रीम कोर्ट के और सरकार के नॉर्म्स के हिसाब से लग रहे हैं।
हम्म।
जैसे विधायक जी ने बोला अगर कहीं भी कोई नॉर्म्स में दिक्कत आएगी तो हम इसको कैंसिल कराएंगे।
जी।
अब तक लोग कहते हैं फाइव जी चाहिए और टावर भी नहीं चाहिए, वो दोनों काम नहीं हो सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी विधायक
लेकिन सर ऐसे विशेषज्ञ भी हमारे देश में हैं जो इसका विकल्प निकाल सकते हैं, लेकिन सेहत के, सेहत के मापदंड पर तो खिलवाड़ नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं पूजा जी आप, लेकिन सबसे ज़्यादा सेहत का सवाल है। आपके पास मोबाइल फ़ोन है, आपके घर में वाईफाई है, तो रेडिएशन में तो आप ऐसे ही बैठे हो, आप विदाउट उसके तो चल ही नहीं सकते।
जी। हम्म।
आप टीवी बैठे तो रेडिएशन है आपके पास।
सर लेकिन टावर की रेडिएशन बहुत ज़्यादा होती है, हम उसको कंपेयर नहीं कर सकते।
देखिए देखिए ये बहुत बड़ा मिथ है।
जी।
कोई लोग कहते हैं टावर रेडिएशन है, कोई कहते हैं नहीं, कहते नहीं है।
जी।
इंजीनियर्स भी बैठे हैं, आप बताइए, एम्स है, एम्स बहुत बड़ा अस्पताल है, यहाँ कैंसर इंस्टीट्यूट सब कुछ है, वहाँ पंद्रह टावर लगे हुए हैं, मेट्रो हॉस्पिटल में पाँच लगे हुए हैं, एसएसबी में तीन लगे हुए हैं, हर जगह टावर्स लगे हुए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये मिथ है। बाकी इट्स एंडलेस टॉक, इसका कोई आंसर नहीं है। लेकिन हाँ, लोगों ने जहाँ तक कहा हम नहीं लगने देंगे, as an R W A president I will try my level best to stop this.
Ji.
Rest is up to the government and the court.
Ji.
Thank you.
Pankaj Rampal ji, आपको जिम्मेदारी सौंप कर गए हैं विधायक जी की, आप समस्याओं का जल्द समाधान करने के जो निर्देश दिए हैं उसको फॉलो करें।
अ, किस तरह से फरीद बल 15 सेक्टर की अगर बात करें तो आगे आने वाले समय में जो काम है वो गति मिलेगी उनको?
देखिए, कामों को गति मिल रही है। निश्चय ही पहले जैसे कि विधायक जी ने बोला कि दो ढाई साल कोरोना ग्रस्त रहे हम सारे और बहुत ही मतलब भयानक समय था जो हमने निकाला है।
जी। हम्म।
उसके बाद से लगातार गति से कार्य हो रहे हैं, ये ट्रैक भी बनने को जा रहा है।
जी।
और जहाँ तक आप सबसे मोबाइल टावर की बात कर रही थी, उसमें एक बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा।
हम्म, संतुलन जरूरी है।
वो बैलेंस, संतुलन बहुत ज़रूरी है कि तकनीक का और जो हमारा जीने का अधिकार है उसका, क्योंकि उसके बैड इफेक्ट्स तो हैं ही, तो उसको देख के कोई बीच का रास्ता, जैसे आपने कहा कि नई तकनीक है या जो कम नुकसान करती है या नुकसान नहीं करती, उसको देखकर हमें ये चीज़ें करनी चाहिए।
हम्म। जी। जी।
और मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहूँगा, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भी और हमारे माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी के नेतृत्व में भी अभूतपूर्व विकास कार्य हो रहे हैं और जो कमियां रह रही हैं उनको जल्द से जल्द पूरा किया जाएगा।
हम्म। जी। तो देखिए फरीदाबाद का सेंट्रल पार्क है ये और आज यहाँ के जीर्णोद्धार कार्य का शुभारंभ विधायक नरेंद्र गुप्ता जी ने किया है और आने वाले समय में सेक्टर 15 के सेंट्रल पार्क की सूरत बदली हुई नजर आएगी, ऐसा आश्वासन दिया है। साथ ही जो समस्याएं स्थानीय निवासियों ने रखी हैं उन समस्याओं का जल्द से जल्द प्राथमिकता के आधार पर समाधान होगा, ऐसा आश्वासन दिया। अब देखना ये होगा कि आश्वासन के बाद ये समस्याएं, अ, कब तक खत्म हो पाती है और लोगों को इनसे कब तक निजात मिल पाती है। कैमरा पर्सन शिवम के साथ फरीदाबाद से पूजा शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।